औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए एग्ज़ाम से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट जो कि आप लोगों के साथ शेयर करनी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को आप लोग, लोगों ने लाजमी प्रेस करना है ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचता रहे। तो डियर स्टूडेंट्स, प्रीवियस वीडियो में मैंने आप लोगों से गुजारिश की थी कि आप लोगों की जो डेट है ADP और ADC से रिलेटेड वो एक्सटेंड हो चुकी है फ़ाइनल सेमेस्टर के लिए, तो फाइनल टर्म के लिए। तो अब जो रिसेंट जो हमारे पास डेट आ गई है, बच्चों ने काफ़ी पूछा कि डेट शीट के हवाले से गाइड कर दीजिए, तो आज ही जो है वो डेट अनाउंस की गई है डेट शीट, तो वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले ADP के हवाले से हम बात करेंगे और इसके बाद हम adc के जो सब्जेक्ट्स हैं उनके हवाले से हम बात कर लेंगे। तो इसमें जो पहला पेपर है आप लोगों का, सबसे पहले टाइमिंग की अगर बात करें तो टाइम जो है वो three P M to five ten P M ये टाइम होगा। इसके बाद जो पेपर है आप लोगों का, उसके लिए आप लोगों को ओरिजिनल जो है आपकी roll number slip, C N I C, ये मस्ट होगा, इसके बगैर आप लोगों को एंट्री नहीं दी जाएगी। मोबाइल फ़ोन या इस किस्म की कोई और आलात ले जाने की भी आप लोगों को डिवाइसेस की भी इजाज़त नहीं होगी। और इसके अलावा आप लोग ब्लू और ब्लैक मार्कर वगैरह वो भी आप लोग इजीली यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई कबाहत नहीं है। और इसके लिए एक इंपॉर्टेंट वीडियो है, वो मैं एंड पे आप लोगों को ऊपर जो है नोटिफिकेशन आ जाएगा, वो भी आप लोग देख लीजिएगा पेपर प्रेजेंटेशन के हवाले से। अगर आप लोगों को ना मिले, जस्ट आपने यूट्यूब पे टाइप करना है paper presentation by Amir Bashir, तो डायरेक्ट ही आपको वो वीडियो भी मिल जाएगी। उससे आपको पेपर हल करने में काफ़ी हेल्प आउट हो जाएगी, उससे पेपर की प्रेजेंटेशन बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी आप लोगों की और उससे मार्क्स ज़्यादा अच्छे आ जाएंगे। अब देखते हैं जी डेट शीट को। सेवनटीन्थ नवंबर 2022 थर्सडे, सबसे पहला जो पेपर है आप लोगों का इंग्लिश लिटरेचर का है। इसके बाद eighteenth November 2022 and the day is Friday, critical thinking and reasoning. Nineteenth November 2022 Saturday, इसको बेसिक हेल्थ अवेयरनेस। अब इन तीनों सब्जेक्ट्स का मटेरियल आलमोस्ट पास पेपर्स, इनके नोट्स, इनकी बाकी सारे लवाजमात जो हैं इसी चैनल पे अवेलेबल हैं, तो वहाँ से भी आप लोग हेल्प आउट ले सकते हैं। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट कि इनकी जो है वो टेस्ट सीरीज़ भी स्टार्ट की जाएगी, जिसमें आलमोस्ट पेपर जो है वो आप लोगों तक शेयर कर दिया जाता है। टेस्ट सीरीज़ के अंदर ही सारे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, चाहे वो एम सी क्यूज़ हों, चाहे वो शॉर्ट क्वेश्चंस हों, चाहे वो लॉन्ग क्वेश्चन हो, तो वो आलमोस्ट वो रिपीट हो जाते हैं। तो उसके हवाले से भी आप लोग देख लीजिएगा, जो बच्चे इसको ज्वाइन करना चाहें वो भी ज्वाइन करें। इसके बाद twenty first November 2022 Monday को biology, botany, chemistry, earth sciences, environmental sciences, everyday science, food science, geography, physics and zoology, in subjects में से जो भी आप लोगों ने चूज़ किया होगा उसका ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर मंडे को पेपर होगा। इसके बाद ट्वेंटी सेकेंड नवंबर इसमें economics, education, entrepreneurship, gender studies, history, international relation, library and IS, media studies, political science, psychology, public administration, social work, sociology and special education. In subjects में से जो आपका सब्जेक्ट होगा उसका paper twenty second November 2022 and the day is Tuesday, इसको आपका पेपर होगा। उसके बाद है जी last paper twenty third November 2022 and the day Wednesday. इसमें आपकी जितनी भी लैंग्वेजेस हैं उसके बारे में होगा, जिसमें Arabic, English literature, Saraiki literature, Urdu literature, इकबालियात, fine arts, Islamic history, US history, British history, home economics, Urdu language, Arabic language, Persian language, Saraiki language and Persian. तो इनमें से जो भी आपका पेपर है, जो आप लोगों ने चूज़ किया होगा सब्जेक्ट, उसका पेपर जो है वो तो twenty third November twenty twenty two and the day Wednesday, इसको आप लोगों का पेपर होगा। अब नीचे कुछ वही इंपॉर्टेंट हिदायत जो कि मैंने शुरू में भी आप लोगों से डिस्कस की हैं कि final term examination will be of two hours and ten minutes, दो घंटे और दस मिनट का पेपर होगा। आप लोगों ने अढ़ाई बजे जो है वो सेंटर में पहुंचना है। मोबाइल फ़ोन या कोई भी और डिवाइस जो है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस वो अलाउ नहीं होगी। आपने अपना ओरिजिनल सी एन आई सी और roll number slip examination centre में लेके आनी है। ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो अपनी रोल नंबर स्लिप और अपना आईडी कार्ड नहीं लेके जाएंगे उनको एग्ज़ाम में बैठने की इजाज़त नहीं होगी। इसके बाद आप लोगों ने जो ऑब्जेक्टिव है वो आप लोगों ने आंसर शीट पे ही हल करनी है। उसको आप लोगों ने अलग से, जिस तरह बाज़ औक़ात होता है कि बच्चों को एक ही पेज दिया जाता है उसी के ऊपर वो टिक मार्क कर देते हैं, तो ऐसा नहीं करना आप लोगों ने। आप लोगों को जो आंसर शीट दी जाएगी उसके ऊपर आपने ऑब्जेक्टिव को भी हल करना है। उसके बाद कैंडिडेट्स जो हैं वो ब्लू और ब्लैक पॉइंट पॉइंट और पॉइंटर को या मार्कर को इस्तेमाल कर सकते हैं, बाल पेन को भी, पॉइंटर को भी और मार्कर को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए पहले भी मैं बता चुका हूं कि एक इंपॉर्टेंट वीडियो पेपर प्रेजेंटेशन के हवाले से आप लोगों को दी जाएगी, ऊपर भी लिंक इसका आ रहा होगा, तो आप लोगों ने उसको लाजमी देखना, इससे आपका काफ़ी हेल्प आउट हो जाएगा। उसके बाद वही फेस मास्क और कोविड की जो है वो इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो दी गई हैं। अब हम बढ़ते हैं अपनी सेकंड जो हमारे पास डेट शीट है जो कि ADC से रिलेटेड है, कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड। इसमें seventeen November 2022 advance financial accounting, eighteenth November 2022 Friday business economics, nineteenth November 2022 Saturday cost counting, twenty first November 2022 Monday business communication and report writing. अब कम्युनिकेशन और रिपोर्ट राइटिंग के जो लेक्चर्स हैं वो भी मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं, आप लोग उसको भी हेल्प आउट ले सकते हैं, वहाँ से भी आइडिया एक जनरल जो है वो आप लोगों को मिल जाएगा। और जो इसके लिए लास्ट पेपर होगा that is twenty second November 2022 Tuesday, computer application in business. तो डियर स्टूडेंट्स बाकी सारी वही चीज़ें हैं जो कि ऊपर आप लोगों को बताई गई हैं।
तो आप लोगों ने एंड पे आप लोगों से गुजारिश है कि अपने जितने भी आपके फेलोज़ हैं, जितने भी आपके स्टडी ग्रुप्स हैं, जो आपके एजुकेशनल हैं, वहाँ पे भी इस लिंक को आप लोगों ने लाजमी शेयर करना है ताकि बाकी बच्चों तक भी इंफॉर्मेशन पास आउट हो जाए। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।